हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ kheer. kheer बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध गर्म करने के लिए रख दिया है। इसे हम लगातार चलाते हुए उबालेंगे। जैसे ही इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाएगा, इसे आप एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमें इस पर मलाई नहीं जमने देनी है। और मैंने यहाँ पे ये samak के चावल को भिगो के रख रखा था आधे घंटे पहले से। और मैंने ये स्पून से छः चम्मच चावल लिए हैं। एक लीटर दूध के लिए छः चम्मच चावल इनफ रहेंगे। जैसे ही दूध उबल जाए, इसमें ये आप चावल मिला दीजिए और इसे एक बार अच्छे से मिक्स करके बॉईल होने दीजिए। हम इसे अच्छे से मिक्स करके पकने देना है पाँच से सात मिनट तक के लिए। जब इसमें अच्छा सा उबाल आ जाएगा, ये पाँच से सात मिनट तक पक जाएँगे, उस टाइम स्टेज पे आप इसमें ड्राई फ्रूट्स मिला दीजिए। यहाँ पे मैं काजू और बादाम इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो कुछ और ड्राई फ्रूट्स भी इसमें मिला सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स मिलाने के बाद मैंने इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब स्टेज पे मैं इसमें मिला रही हूँ दो इलायची। इलायची में मैंने एक छोटा छोटे से दो कट लगा लिए थे। आप चाहें तो इसे कूट के भी डाल सकते हैं या फिर इलायची पाउडर का भी उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे इन सभी चीज़ों को हमें आपस में पकने देना है अच्छे से, जब तक कि ये अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। जैसे ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, चावल अच्छे से पक जाएंगे, उस स्टेज पे हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी मैंने यहाँ पे उसी चम्मच से आठ चम्मच चीनी ऐड की है। एक लीटर दूध के लिए आठ चम्मच चीनी इनफ है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। चीनी डालने के बाद आप इसे एक बार अच्छे से मिक्स कीजिए और लगातार चलाते हुए इसे थोड़ी देर पकने दें। जब ये पूरी तरह से पक जाए उस स्टेज पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से इसमें बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। एक चम्मच मिल्क पाउडर मिला डाल के मैंने इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसके बाद मैं एक दूसरा चम्मच मिल्क पाउडर इसमें ऐड कर रही हूँ। इसमें मैं टोटल दो चम्मच मिल्क पाउडर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास मिल्क पाउडर अवेलेबल ना हो तो आप मिल्क पाउडर अवॉइड भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमारी kheer बन के अच्छी तरह से तैयार है। इसे आप पाँच से सात मिनट तक उबलने दें और उसके बाद थोड़ी देर के लिए ठंडा होने दें। यहाँ पे हमारी kheer देखिए पक के तैयार है। अभी ये थोड़ी पतली है, जैसे जैसे ये ठंडी होती रहेगी ये थिक हो जाएगी। अभी मैंने गैस ऑफ कर दी है और kheer को मैंने अभी ठंडा होने के लिए रख दिया है। अभी यहाँ पर ये kheer ज़्यादा गाढ़ी आपको नहीं दिख रही होगी।
ठंडे होने के बाद खीर का टेक्सचर कुछ ऐसा हो जाएगा और आप देख सकते हैं ये कितनी बढ़िया और गाढ़ी खीर बनी है। और ये samak के चावल की खीर खाने में बहुत ही अच्छी लगती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।